Hello guys, welcome to 10 ki Padhai YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं what happen to an acid और an base in a water solution. क्या होगा अगर हम वाटर में एसिड या बेस को डालेंगे। तो ये क्लास टेन का chapter number two acid and base salt चला था। नेक्स्ट टॉपिक पे हम आ चुके हैं और अभी तक की जितनी वीडियोस हैं वो चैनल पे अपलोड हो गई हैं, प्लेलिस्ट भी बन चुकी है। पहला चैप्टर नहीं देखा तो पहले वो देख के आओ, क्योंकि उसमें बैलेंसिंग वाला पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि अगर हम वाटर सोल्यूशन में एसिड या बेस डाल देंगे तो उसके साथ क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एसिड के साथ क्या होगा। Acid produce H plus ions in presence of water. जो एसिड होता है उसमें H plus ions होते हैं, अगर वो वाटर के कांटेक्ट में जाता है तो वो H plus ions बाहर आ जाते हैं, मतलब कि वो टूट जाते हैं, एसिड का ब्रेकडाउन हो जाता है H plus ions में। ठीक है, जैसा कि एसिड में H plus ions होते हैं, पॉजिटिव आयन होते हैं, वैसे बेसिस में OH नेगेटिव आयंस होते हैं। ठीक है, ये नेगेटिव होते हैं। अब OH हमेशा कहीं पे भी आपको OH नेगेटिव आयंस दिखे तो मतलब कि वो क्या है, बेस है, और कहीं पे भी H plus ions दिखे तो मतलब कि वो एसिड है। एसिड हमेशा कंसिस्ट करता है H plus ions. अभी जो H plus ions होते हैं ये अकेले नहीं रह सकते, मतलब कि ये अलोन नहीं रह सकते वाटर में, तो ये क्या करते हैं, वाटर के साथ कंबाइन होके H3O positive बना लेते हैं, जिसको हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। ठीक है, H plus plus H two O H three O plus, अगर हम HCl को वाटर में डालेंगे तो मतलब कि हमारा H plus ion नहीं, अब हमारा क्या बनता है H three O positive plus C L minus. ठीक है, क्लोरीन एक नॉन मेटल है, मेटल है हमारा क्या H। ठीक है, तो मेटल जो होते हैं हमेशा पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव होते हैं, और जो नॉन मेटल होते हैं वो हमेशा नेगेटिव साइन कंसिस्ट करते हैं। ठीक है, क्योंकि ये हमेशा वैलेंस से लेते हैं, मतलब कि ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेते हैं और मेटल हमेशा देते हैं। ठीक है, अब bases when dissolved in water gives OH negative ion, जैसे कि NaOH को वाटर में डालेंगे तो Na positive metal है, OH नेगेटिव एक नॉन मेटल है, MgOH का whole square Mg2 plus और 2OH नेगेटिव. ठीक है, bases are soluble in water called alkali. अब बेसिस जो कि पानी में सॉल्यूबल होते हैं हम उन्हें एल्कली कहते हैं, जैसे कि NaOH detergent हमारा पानी में सॉल्यूबल होता है तो एल्कली उसका नाम हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक प्रिकॉशन की बात आई है, जब भी हमें पानी को एसिड या बेस में मिलाना हो तो हमें क्या करना है, हमें एसिड को पानी में डालना है, ना कि पानी को एसिड में डालना है, क्योंकि अगर हम एसिड को पानी में डालेंगे तो ये जो रिएक्शन होगी ये बहुत ही ज़्यादा हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी, इससे बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी। अगर इसमें नीचे एसिड होगा और ऊपर से हम पानी डाल लें तो एसिड जो होगा वो बाहर स्प्लैश कर उठेगा, मतलब कि बाहर आ जाएगा, या फिर breakdown of glass container भी हो सकते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने ये पानी डाला तो यहाँ पे नीचे एसिड है तो एसिड जो होगा वो बाहर आ जाएगा, तो ये हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। लेकिन अगर एसिड को हम वाटर में डालें तो अगर हम एसिड को डालेंगे तो वाटर बाहर स्प्लैश आउट होगा, ना कि मतलब हमें कोई डैमेज नहीं होगा। ठीक है, adding water to acid, water को एसिड में मिलाने में भी cause mixture to splash out, break down of glass container. ठीक है, तो ये दो चीजें हो सकती हैं। तो आपसे पेपर में सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि हमें क्वेश्चन आ सकता है कि हमें क्या प्रिकॉशंस देखने चाहिए जब भी हम डाइल्यूशन करते हैं। अभी डाइल्यूशन क्या होता है हम ये भी समझते हैं। तो यहाँ पे तीन पॉइंट लिखे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। While diluting acid it is recommended that the acid should be added to water, not water to acid, because the process of dissolving an acid और a base in water is highly exothermic. If water is added to acid the heat generated may cause the damage. ठीक है, तो यहाँ पे जितना भी मैंने अभी हिंदी में बताया था वो इंग्लिश में लिख दिया गया है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ जाए तो आप ये दो पॉइंट भी लिख सकते हैं, एड ऑन कर सकते हैं अपने स्टेटमेंट में। अब डाइल्यूशन क्या होता है? मिक्सिंग एन एसिड और base with H two result in decrease of concentration of ion H three O positive O H negative per unit volume. Such a process is called dilution. Dilution एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंसेंट्रेशन ऑफ आयन या तो H प्लस आयन या OH नेगेटिव आयन का जो कंसेंट्रेशन है वो कम हो जाता है किसी भी पर यूनिट फॉर्मूला या वॉल्यूम के हिसाब से। ठीक है, जैसे कि अगर मेरे पास इतनी सी डिब्बी है, इसमें 100 H प्लस आयन्स है और मैं अगर इसमें इतना पानी मिला दूं तो ये वॉल्यूम के हिसाब से वो कंसेंट्रेशन कम हो जाएगी। ठीक है, अगर मेरे को इतनी कोई भी दवाई है इतनी काम कर रही है और मेरे को इसमें बस इतना ही पानी मिलाना है तब ये अच्छी तरह काम करेगी। ठीक है, लेकिन मैं इसमें इतना पानी मिला दूं और इसको कर दूं तो वो अपना जो काम है वो नहीं कर पाएगी। ठीक है, तो कभी भी डाइल्यूशन होता है तो उसका मतलब है कि उसमें जो आयंस का क्या होगा, डिक्रीज, डिक्रीज होगा। ठीक है, पर यूनिट वॉल्यूम के हिसाब से इसी प्रोसेस को डाइल्यूशन कहते हैं। तो आज की बस तो आज की वीडियो के बस इतना ही। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए take care of your and family, bye bye. Video को लाइक करके जाना रखें, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट डाउन करना शूरवीर बैच ज्वाइंट 2.0, ठीक है, और कमेंट भी करना और शेयर भी कर, जरूर करना अपने दोस्तों के साथ।